सबस्क्राब किजिए UBP Smart Guru Pouls चैनल को और बेल आईकन को दबाईए latest Stock Market Training वीडियो, Stock Market Tips, Online Earning Websites और Online Earning Apps के बारे में सबसे पहले जानलग कहा youngsters चलिए चलते हैं आज के टॉपिक पे इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा 15 अक्टूबर 2018 को इंट्राडे ट्रेडिंग के लिए 10 बेहतरीन कमाई देने वाले सेयर्स के बारे में जिसमें आप ट्रेडिंग करके 15 अक्टूबर 2018 को इंट्राडे में जवरदस्त अर्नि इसको लाइप मारकिट में बाइट लेना है और टार्गेट रखना है इसमें 679 का एंट्र cách लगाना है इस्टोक है हमारा फ्रेंट्स ICICI Bank ICICI Bank को फ्रेंट्स आपको 945 के बाद ही ट्रेड लेना है इसमें भी इसमें देखना है कि बेंग निपटी बेंग जो है ये इंडेक्स 945 तक अप्ट्रेंड में हो और ICICI Bank का भी ट्रेंड 945 तक अब ट्रेंड हो तब इसमें बाइट ट्रेड लेंगे इसमें फ्रेंड्स टारगेट रखना है 325 का स्टोप लोस लगाना है 319 का अगला इस्टोप है फ्रेंड्स हमारा वो भी बैंकिंग सेक्टर से ही है Axis Bank Axis Bank को फ्रेंट्स आपको 9.45 के बार By Trade लेना है इसमें भी देखना है 9.45 तक इस Stock का Trend Uptrend हो और Bank Nifty जो है Nifty Bank ये Index भी 9.45 तक Uptrend में हो तब इसमें By Trade लेंगे हम और इसमें आपको Target रखना है 590 का Stop Loss लगाना है 584 का अगला Stock है Friends हमारा SBI SBI को Friends आपको 9.45 के बाद By Trade लेना है और 9.45 तक आपको देखना है कि इस Stock का Trend 9.45 तक Uptrend हो और Nifty Bank का जो Index है वो भी 9.45 तक Uptrend में हो तब इसमें By Trade लेंगे 9.45 के बाद इसमें Target रखना है 268 का और Stock Loss लगाना है 263 का अगला Stock हमारा By Trade के लिए वो भी है Oro Farma Oro Farma को Friends आपको 9.45 के बाद इसमें By Trade लेना है और इसमें देखना है कि 9.45 तक इस Stock का Trend Uptrend हो और Sensex और Nifty ये भी 9.45 तक Uptrend में हो तब इसमें By Trade लेंगे इसमें Friends आपको 11.47 का Target रखना है 799 का 755 का Target रखना है Friends 20 का Target रेगा परसेर 7.45 का तारगेट रखना है और 7.35 का इसमें Stop Loss लगाना है अगला Stock हमारा Friends Apollo Hospital Apollo Hospital को Friends आपको 9.45 के बाद By Trade लेना है इसमें आपको देखना है कि इस Stock का Trend 9.45 तक Uptrend में हो और Sensex Nifty ये भी 9.45 तक Uptrend में हो और तभी इसमें By Trade लेंगे Sensex Nifty Uptrend में हो और Apollo Hospital का ये भी 9.45 तक में Uptrend में हो तभी इसमें By Trade लेंगे और इसमें Target रखना है Friends 11.47 का Stop Loss लगाना 11.32 का देखना है Regular Uptrend में है इसका इस चार्ट जो दिखा रहे है Friends चार्ट भी हमार Stock का दिखाते जा रहे है Regular Uptrend में है इसमें 11.47 का Apollo Hospital में Target रखना 11.32 का अगला Stock है Friends आदानी इंटर्प्राइज आदानी इंटर्प्राइजेज में Friends इसको 49.45 तक देखना है कि Uptrend में हो ये Stock और Sensex Nifty भी देखना होगा कि 49.45 तक Uptrend में हो तब इसमें क्या करेंगे हम Byte ट्रेड लेंगे आदानी इंटर्प्राइजेज में और इसमें Friends आपको Target रखना 148 का और Stock Loss लगाना Friends इसमें आपको 143 का तोड़ा Net Solo होने के वज़े से चार्ट धिरे खुलड़ा है चार्ट को भी आप लोग देख लें चार्ट इसका Friends खुल चुका है देखिए Regular Up Trend में ये भी चल रहा है और अगला Stock का Friends हमारा HEG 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 को Friends आपको 945 के बाद इसमें भी ट्रेड लेना है इसमें आपको देखना है HEG में देखना है Friends आपको 945 के बाद इसमें भी ट्रेड लेना है Friends और इसमें आपको देखना है कि 945 तक ये Stock Up Trend में हो और Sensex और NipTree ये भी 945 तक Up Trend में हो तब HEG में हम भी ट्रेड लेंगे HEG को Friends आपको 4550 का Target रखना है इसमें 4550 का और Stop Loss लगाना है 2447 का बहुत बढ़ा का Target है 305 रुपय पर Share का Target है Friends और जो अचीव होगा ही 100% अचीव हो जाएगा आपका इसको आप बढ़ा इंकम के हिसाब से देख सकते हैं अगला स्टोक है टाटा एस्टिल टाटा एस्टिल को Friends आपको 945 के बाद ही ट्रेड लेना बाइट लेना है और इसमें देखना है कि यह स्टोक 945 तक अप्ट्रेंड में हो और सेल्सेक्स निप्टी भी 945 तक अप्ट्रेंड में हो तब इसमें हम बाइट ट्रेड लेंगे और इसमें टार्गेट रखेंगे Friends 583 का स्टोप लोस लगाएंगे 576 का और यह स्टोक भी आपको Friends 15 October 2018 को अर्निंग देगा ही और जो हमने टार्गेट दिया इससे भी ज्यादा जाने का दमखम रखता ही है 15 October को Friends अगला स्टोक देखते है Friends हमारा अगला स्टोक है हमारा Reliance Reliance को Friends आपको 9.45 के बाद Buy Trade लेना है और इसमें देखना है कि यह स्टोक 9.45 तक अप्ट्रेंड में हो और इसमें खास बात यह है कि Friends इस स्टोक को 9.45 के बाद सिर्फ इसको देखना है कि अप्ट्रेंड में 9.45 के बाद हो इसमें सेंसेक्स निप्ट्री डॉन ट्रेंड में हो या अप्ट्रेंड में हो कोई फट्रक नहीं पड़ेगा यह 9.45 के बाद Reliance अप्ट्रेंड में होगा तो इसको बाइट्रेट आप ले लेंगे और इसमें टार्गेट आपको रखना है 1142 का Stop Loss लगाना 1126 का प्रेंड अगला एस्टोक देखते हैं हमारा दसमा और आखरी एस्टोक है फ्रेंड 15 अक्टूबर 2018 के लिए के आई ओसी एल के आई ओसी एल फ्रेंड फ्रेंड पिछले एक मंत से अप्ट्रेंड में है बेच में मार्केट गेरा था तो यह डौन ट्रेंड में था लेकिन यह अप्ट्रेंड में जाने वाला स्टोक है और अभी अप्ट्रेंड में फिर आ चुका है यह स्टोक इसको देखना है लाइब मार्केट में नौपेतालिस के बाद ये इस्टोक अप्ट्रेंड में हो और सेंसेक्स निप्टी भी नौपेतालिस तक अप्ट्रेंड में हो तब क्या करेंगे इसमें नौपेतालिस के बाद बाद ले लेंगे और इसमें टारगेट रहना है आपने देखा कि 15 अक्टुवर 2018 को 10 बेहतर इंड कमाई देने वाले स्टॉक्स के बारे में जिसमें आप जबरदस्त अर्निंग करेंगे 15 अक्टुवर 2018 को इंटरडे में ट्रेटिंग करके अगर आपको हमारे वीडियो से लाब मिलता है ता आप ज्यादा ज्यादा संख्याम इस वीडियो को लाइक करें और अगर आपको लाब नहीं मिलता ता आप डिसलाइक भी कर सकते हैं लेकिन आपको बेनिफिट हो रहा है ज्यादा ज्यादा संख्याम जरूर लाइक करें और अपने मीत्रों को भी शेयर करें ताकि वो भी हमारे इस वीडियो से लाब ले सकें और 15 अक्टवर 2018 के इंट्राडे में टेडिंग करके जवरदस्त अर्निंग कर सकें तो फ्रेंड्स और आपको कोई क्वेस्चन पूछना है तो भी कमेंट बक्स में जासके पूछ सकते हैं को काड़े चैनल के द्वारा कोई भी अपडेट आपको सबसे पहले मिल सकें तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना है कल के वीडियो में आपसे फिर मिलेंगे तब तक के लिए आप सभी को टाटा बाबाए